नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं CUET PATHSHALA, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होने जा रहा है क्योंकि ऑलमोस्ट अब मैं भी अपने वीडियो के एंड में पहुंच गया हूं, क्योंकि BHU का जो कट ऑफ है, जो काउंसलिंग है, जो एडमिशन है, वो भी अपने एंड में पहुंचने वाला है। सो फाइनली मैं आपको यहाँ पे दो तीन बातें बताना चाहूँगा जो कि आने वाले समय में पाठशाला पे देखने को मिलेगा। वो है 2024 के लिए बैच स्टार्ट हो रहा है, जो कि बहुत ही जेन्युइन फी में स्टार्ट होगा और पूरे छः महीने का Course होगा जिसमें आपके पूरे मटेरियल्स इंक्लूडेड होंगे, लाइव क्लासेस इंक्लूडेड होगा और जो हमारा एप्लीकेशन है उस पर आपकी क्लासेस चलेंगी, ठीक है। और ये पेड होगा लेकिन बहुत जेन्युइन फी होगा। जैसे लास्ट ईयर हम लोगों ने नौ सौ निन्यानवे पूरे Course की तैयारी कराई थी, ठीक है। तो इस बार भी कुछ फीस बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। सो फाइनली उस Course से जुड़ने के लिए आप मेरे जो WhatsApp नंबर है उससे जुड़े रहिए, जिससे कि हम लोग टेन डेज में स्टार्ट करें, क्योंकि अभी काउंसलिंग पे काम कर रहे हैं। बच्चों का एडमिशन एक बार हो जाए फाइनली फिर हम लोग अपना बैच स्टार्ट कर देंगे, तो आप लोग उस बैच से जुड़ जाइएगा, ठीक है। दूसरा है mop up round के बारे में, जो कि आज मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूं, ध्यान से सुनिए। Mop up round आपको बेसिकली इतना तो पता ही है कि वो सीट फुल करने के लिए आ रहा है। बहुत सारे बच्चे बार बार पूछते रहते हैं कि सर उसमें सीटें कितनी आएंगी। भाई mop up round में सीटें बहुत ज़्यादा नहीं आएंगी, क्योंकि mop up round पूरे कैंसिलेशन के बाद नहीं आ रहा है। जो मेरा एक आइडिया था स्टार्टिंग में कि इन लोगों को क्या करना चाहिए था, बच्चों से पेमेंट करा लेना चाहिए था और बाकी के दो सब्जेक्ट्स उन्हें दे देना चाहिए था। तो मैं मे भी कि सब्जेक्ट्स अच्छा ना मिलने की वजह से और पेमेंट ज़्यादा होने की वजह से कुछ बच्चे अपना एडमिशन कैंसिल कराते, फिर mop up round लाते। तो ऐसे में वो mop up round के सीटें जो हैं ज़्यादा होती और बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा सेलेक्ट हो पाते। लेकिन अभी ये पॉसिबिलिटीज यहाँ पे नहीं है। इन लोग mop up round का जो सीट है टोटल कंसीडर कर रहे हैं मैक्सिमम 500 टू 600, जिसमें पूरा होगा। मतलब समझ रहे हो, मतलब यूजी का ऑलमोस्ट पूरी देखो बी एल एल बी में सीट है नहीं, ठीक है, बीवॉक में सीटें जनरली नहीं है, और इसमें एग्रीकल्चर में सीटें नहीं हैं, शास्त्री में लगभग सीटें नहीं, बहुत थोड़े मोड़े होंगे। वही बीए आर्ट्स वगैरह, बीएससी में थोड़े मोड़े, यही सब कुछ सीटें बस बची हुई हैं। मान लो वही कुल मिला के आ, मैं तो कहीं न्यूज़ में पढ़ा था कि 500 समथिंग। मान मैं चल मैं मानता हूँ कि तीन दिन अगर ये लोग अभी क्योंकि पोर्टल एक्टिवेट नहीं कर रहे हैं, mop up round के जो पूरी एक्टिवेशन पोर्टल है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन का, वो आने की संभावनाएं हैं, मान के चलो कम से कम टू टू थ्री डेज, क्योंकि फेस्टिवल भी बीच में है ना, रक्षाबंधन भी है, लेकिन फिर भी वो सब ऑनलाइन प्रोसीजर है। तो इनका कहना है कि तीन दिन में वो आएगा। मैं आपको बता दूंगा, जब आएगा तो मैं बता दूंगा। इवन mop up round का जो काउंसलिंग प्रोसीजर है ना, वो पूरा स्टार्टिंग से है, मतलब वो पूरा फ्रेश एप्लीकेशन फिलअप है भाई, फ्रेश। उसमें ऐसा नहीं है कि जिनको एडमिशन मिल गया उनको इन्वॉल्व होना है, जिनको एडमिशन मिल गया है कतई वो उसमें नहीं जाएंगे, ठीक है। हो सकता है कि उसमें ऑलरेडी बैरिकेटिंग लगा हो कि आप उसमें जा ही नहीं सकते हो, जहाँ तक मुझे लग रहा है, क्योंकि आपका वहाँ पे डेटा फाइंड फाउंड नहीं होगा, जहाँ तक मुझे लग रहा है। लेकिन जिनको एडमिशन मिल चुका है, किसी भी ब्रांच में मिला है, एफएमसी मिला है, एफिलेटेड में मिला है, वो मॉपअप में नहीं जा सकते हैं। जो बार बार मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे थे ना कि सर मुझे एडमिशन मिल गया है तो अच्छे सब्जेक्ट्स नहीं मिले, मॉपअप में चला जाऊँगा, तो ऐसा नहीं हो पाएगा, ठीक है। बेसिकली अपग्रेडेशन के चांसेज हैं, आप लोग इंतजार करना थोड़ा, क्योंकि मुझे पूरा भरोसा है कि बच्चे एडमिशन जरूर कैंसिल कराएंगे। रीज़न ये है क्योंकि सब्जेक्ट्स की विजिबिलिटी नहीं है ना। अब किसी को बंगाली दे दो तो थोड़ी पढ़ेगा भाई, जब तक उसे बंगाली नहीं आती है, जबकि बंगाली नहीं आती तो क्यों पढ़ेगा, ठीक है। तो मॉपअप का थोड़ा सा स्टोरी आप समझो पहले। मॉपअप लास्ट है जो कि सीट फुल करने के लिए आ रहा है, जो कि कम से कम अभी तीन दिनों में आएगा, जो कि आपके BHU ऑनलाइन पोर्टल से ही पूरा न्यू रजिस्ट्रेशन के तौर पे होगा। बच्चों के एक डाउट रहते हैं कि सब प्रेफरेंस भर पाएंगे नहीं, भाई वो नया रजिस्ट्रेशन ही है, उसमें नए बच्चे भी आ सकते हैं, प्रेफरेंस भी भर सकते हो, सब कुछ न्यू है। और यहाँ तक कि आपका सीट अलोकेशन और प्लेस भी बताया जाएगा, मतलब मॉपअप राउंड में ये तक बता दिया जाएगा कि फलानवा कॉलेज में लाइक VCW में इस पर्टिकुलर कोर्स में ये सब्जेक्ट्स के साथ एक सीट खाली है, FMC में इस कोर्स में दो सीटें खाली हैं। इस तरीके से पूरा वो लिस्ट आने वाली है। और आप जल्दबाजी मत करना, ये नहीं कि मात्र 600 सीट आ रहा है और हर बच्चा इनको पैसा दे के खाली हो गया। मॉपअप राउंड में जिनका एडमिशन हो जाएगा उनका पेमेंट तो उसी में मॉपअप हो जाएगा, मतलब पेमेंट भी उनका उसी में मिल जाएगा। एक हज़ार दिए उनको, क्योंकि मॉपअप राउंड का जो रजिस्ट्रेशन है वन थाउजेंड ऐसा उन्होंने ऑफिशियली बताया हुआ है, मतलब वो वहाँ आपके पोर्टल पे पड़ा भी हुआ है, तो वो वन थाउजेंड तो वहाँ पे, लेकिन जिनका नहीं होगा उनका मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है कि पेमेंट रिटर्न होगा कि नहीं होगा, वो मैं एक बार जब नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाऊंगा तो मैं क्लियर कर दूंगा। तो इसीलिए बोल रहा हूँ कि ये नहीं कि मॉप रजिस्ट्रेशन आया तो हर कोई फार्म भर के खाली हो जाएगा। पहले मेंटली दिमाग लगाओ कि वो सब्जेक्ट अच्छा है कि नहीं, आपके मार्क्स कितने हैं, लास्ट राउंड कट ऑफ कितना गया था, बीच में कितने बच्चे आ रहे हैं। और ये चीज़ें शायद आप ट्वेल्थ बेसिस पे अगर एक स्टूडेंट हो तो उतना दिमाग ना लगा सको, तो आप मेरा वीडियोस देखते रहो, मैं आपको खुद ही बताऊंगा, क्योंकि फालतू क्यों पैसा बर्बाद करोगे, ठीक है। मतलब होता नहीं है गवर्नमेंट कोई वैकेंसी निकालती है, चार सीट निकाली और चार लाख फॉर्म पड़ गया, तो ये तो कमाई हो गया ना, ये तो बिजनेस हो गया, काइंड ऑफ बिजनेस। तो वही मैं बोल रहा था कि इसके लिए भी मेंटली प्रिपेयर होना पड़ेगा कि मॉपअप में किसको आना है, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, इतना आसान नहीं है, क्योंकि मॉपअप बच्चों के दिमाग पता क्या चल रहा है, जो बच्चे हैं जैसे आप लोग हो, आपके माइंड में चल रहा है मॉपअप मतलब आएगा तो हम सबको एडमिशन मिल जाएगा, ऐसा नहीं है भाई, सीट बचेगी तब तो मिलेगा। वो तो मॉपअप के नाम पे इन लोगों ने इतना रूमर फैला दिया, इतना हवा बना दिया कि मॉपअप आएगा, तो इस तरीके से एक बन गया, माहौल बन गया। लेकिन मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं, ये माहौल बनना भी चाहिए था, लेकिन जो मैं आपको बताया, एक आइडिया बताया ना कि इन लोग को अपने सब्जेक्ट्स जो दो बचे हुए थे वो देने चाहिए थे, और बाकी के जो कमिटमेंट फी के बाद जो पेमेंट बाकी है, जैसे किसी किसी का अब एफिलेटेड में दस हज़ार फीस है, ठीक है, और आप उनसे लिए हो कितना पच्चीस सौ रुपये, बाकी का पैसा बाकी है ना अभी तो साढ़े सत, लगभग साढ़े सात हज़ार आठ हज़ार रुपये किसी किसी में, तो वो पैसा भी लिए ही नहीं है। जब लड़कियों को पता चलेगा कि भाई इनसे इतना पैसा लिया जाएगा तो हो सकता है उसका आप ना भेजें या वो ना पढ़ना चाहे, वो कहीं उससे कम पैसे में पढ़ाई कर सकती है, ऐसा हो सकता है किसी के सब्जेक्ट्स नहीं मैच कर रहे हैं, तो उसके बाद अगर ये दे देते तो बच्चे एडमिशन कैंसिल कराते, फिर मॉपअप राउंड लाते। लेकिन अब यहाँ पे तो भाई भगवान जाने क्या प्रोसेस चल रहा है, ऑलरेडी सीट काउंट करके बैठे हुए हैं कि हाँ इतनी ही सीटें आनी है। अब ये जो मोरालिटी बेसिस पे जो काम होना चाहिए था यहाँ पे इस बिल्डिंग में, मतलब इस विद्यालय में, वो इन लोग नहीं किए। जो कि मैं बोला था कि ट्विटर पर जाकर ट्वीट करो जिससे कि सीट खाली हो और बच्चों को मौका मिले, क्योंकि बस मॉपअप में बस सीट भरने की बात नहीं है, अब ग्रेडेशन की बात है। अगर कोई बच्चा टॉप में से, मतलब कि मान लो सात सौ सीट है और कोई पैंतीसवां या छत्तीसवां सीट छोड़ देता है, तो उसके नीचे जो बच्चे सैकड़ों बच्चे भरे हुए हैं वो एक एक सीट ऊपर होंगे ना, तो कोई लास्ट पे बैठा होगा अगर VCW के, तो वो हो सकता है उसके ऊपर MMB डाला हो, लड़की डाली हो तो MMB मिल जाएगा, कोई MMB में मिला हुआ सीट है।